हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है LLB Videos में। आज हम बात करते हैं भारतीय दंड संहिता यानी IPC की धारा 325 की, कि IPC की धारा 325 क्या कहती है और इसमें कितनी सजा का प्रावधान है। चलिए जानते हैं। IPC की धारा 325 के अनुसार यदि कोई व्यक्ति अन्य व्यक्ति को अपने मन से कोई गंभीर चोट पहुंचा देता है तो ऐसे में आरोपी पर IPC की धारा 325 के तहत केस दर्ज किया जाता है। ऐसे में आरोपी को सात वर्ष का कारावास और आर्थिक जुर्माने से दंडित किया जाता है। ये एक संज्ञेय और जमानती अपराध है। इस अपराध में आरोपी को आसानी से जमानत मिल जाती है। यह जिस व्यक्ति को चोट लगी है उसके द्वारा समझौता करने योग्य है। यह अपराध किसी भी मजिस्ट्रेट द्वारा विचारणीय है, क्योंकि आगे चलकर कोई नोकझोंक हो जाए तो फिर से लड़ाई होने की संभावना पूरी रहती है। इसीलिए कोर्ट काफ़ी सोच समझकर निर्णय लेती है ताकि आगे चलकर कहीं दोबारा मारपीट ना हो। चलिए इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे कि ए और बी दो व्यक्ति है। ए और बी में ज़मीन के बंटवारे को लेकर पहले से कहा सुनी हुई है, लेकिन बात इतनी बढ़ जाती है कि आपस में मारपीट होने लगी और ए को गंभीर चोट लग जाती है और उसे अस्पताल पहुंचाया जाता है। ऐसे में ए के घर वाले पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवा देते हैं और पुलिस बी को गिरफ्तार कर लेती है।
अगर ए को बहुत गंभीर रूप से हानि होती है तो आरोपी को यानी एक्यूज को कोर्ट में पेश किया जाता है और उसे जज द्वारा सजा और जुर्माना लगाया जाता है। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आप LLB Videos को फॉलो करें एंड चैनल को सब्सक्राइब। Thank you.